नमस्कार। राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आप सभी का स्वागत है। मैं आज पुनः आप सभी के सामने अर्थव्यवस्था की दूसरे चैप्टर भारतीय अर्थव्यवस्था 1950 से 1990 के साथ प्रस्तुत हूँ। जैसा कि बच्चों, हमने पिछले कक्षा में ये जाना था कि पंचवर्षीय योजनाओं के दीर्घकालीन और अल्पावधि के लक्ष्य क्या थे। इन्हीं लक्ष्यों का हमने अध्ययन किया था और आज हम अपनी कक्षा का प्रारंभ करेंगे अल्पकालीन लक्ष्यों के उद्देश्यों से। उद्देश्य क्या थे? हमारे देश में जो पंचवर्षीय योजनाएं चलाई गई वो किन उद्देश्यों को लेकर चलाई गई और इन्हीं उद्देश्यों को पंचवर्षीय, यानी कि हमने देखा है कि हमारे देश में कुल 12 पंचवर्षीय योजनाएं चली थी, तो हर पंचवर्षीय योजनाओं के एक लक्ष्य निर्धारित किए गए थे और एक उद्देश्य के साथ किए गए थे कि हमें किस क्षेत्र में विकास करना है। इन्हीं उद्देश्यों को हमें जानना है आगे कि प्रत्येक पंचवर्षीय योजनाओं में ये कैसे कैसे कार्य किए। तो चलिए बच्चों, हम लोग देखते हैं कि हमारे अल्पकालीन उद्देश्य क्या थे। हमारी जो पंचवर्षीय योजनाएं चली, जो प्रथम पंचवर्षीय योजना थी वो थी 1951 से लेकर 1956 और उनकी जो प्रमुख उद्देश्य और प्राथमिकताएं थीं वो ये थी कि हमें कृषि उत्पादन में वृद्धि करना था। सबसे पहले हमने कृषि पे कार्य किया। ये क्यों कार्य किया? क्योंकि हमारे देश की जो जनता थी वो सबसे अधिक निर्भरता कृषि पर थी और हमारे देश के लोग क्या थे? गरीब, भूखे और पिछड़े थे। तो गरीबी से उठने के लिए, भूख से उठने के लिए हमें सबसे ज़्यादा आवश्यकता किस पे विकास की पड़ी? वो पड़ी कृषि पे। क्योंकि हमारे देश में लैंड की कमी नहीं थी, लोगों को कृषि आता था, तो उसे क्या करना था? सिर्फ आगे बढ़ाना था। तो आगे बढ़ाने के लिए ये प्राथमिकता दी गई कि हमारी पंचवर्षीय योजनाओं में कृषि के उत्पादन को बढ़ाना है और उसको बढ़ाने के लिए तकनीकी ज्ञान का भी प्रयोग किया गया, परंपरागत चीज़ों को छोड़ा गया और बहुत सारे सुधार किए गए, बहुत सारी नीतियों का क्रियान्वयन किया गया और इसके आधार पर उत्पादन में वृद्धि की गई। और अगला था उत्पादन, आय एवं धन के वितरण की असमानताओं को दूर करना। क्यों? क्योंकि जो उत्पादन हो रहे थे हर क्षेत्रों के उत्पादन अलग अलग थे और आय एवं धन का जो वितरण था असमान था, यानी कि कुछ वर्गों के हिस्से में अत्यधिक धन चला गया था और कुछ वर्ग के लोग काफ़ी गरीब थे। तो इन वर्गों की असमानताओं को दूर करने के लिए ये प्राथमिकताएं दी गई कि हमें ऐसा कार्य करना है कि उत्पादन, आय एवं धन का जो वितरण हो वो समानता की ओर बढ़े, ना कि असमानता को। हमारी जो दूसरी पंचवर्षीय योजनाएं थी 1956 से इकसठ, 1956 से 261, यहाँ एक अलग बदलाव आया, क्योंकि प्रथम पंचवर्षीय योजनाओं में हमने कृषि पे बहुत आगे बढ़ा, तो हमारी जो पंचवर्षीय योजनाओं के लक्ष्यों पे ध्यान दिया गया कि हमारा जो देश है उद्योग में भी पीछे नहीं रह सकता है, हम उद्योग में भी बहुत कुछ कर सकते हैं। तो उद्योगों के लिए भारी उद्योगों की स्थापना पर ध्यान दिया गया, यानी हमारे देश में उसमें बहुत बड़े बड़े steel plant, iron and steel plant की स्थापना की गई। बहुत सारे अलग अलग क्षेत्रों पे बहुत सारे उद्योगों का निर्माण किया गया। इससे क्या हुआ, हम इंडस्ट्रियल सेक्टर पे काफ़ी ग्रो किए और इससे ग्रो से क्या हुआ, लोगों को क्या मिला, एम्प्लॉयमेंट मिली, हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऊपर हुआ, हमारी आय में वृद्धि हुई। तो इस ये क्या था, ये जो हमारी दूसरी पंचवर्षीय योजना थी ये औद्योगिकरण पे ध्यान दिया गया। और ये मॉडल किसने बनाया था, महालनोबिस में। आप सभी जब एक एक करके पंचवर्षीय योजनाओं को पढ़ेंगे तब हमें यहाँ डिटेल में जाना है कि हमें क्या क्या किया गया, कौन से इंडस्ट्रियल पॉलिसीज लाई गई और कैसे इसका विकास किया गया। तो हमारे दूसरे का जो लक्ष्य था, उद्देश्य था, वो क्या था, भारी उद्योगों की स्थापना करना और औद्योगिक उत्पादन में वृद्धि करना। तो आगे बढ़े, तीसरी पंचवर्षीय योजना जो थी वो 1961 टू 66 थी और यहाँ पर थी हमारी खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भरता। आत्मनिर्भरता किस क्षेत्र पे करनी थी, खाद्यान्न, यानी हमें किसी दूसरे देशों से अपने खाने के लिए आयात नहीं करना था, हमें अपने ही देशों में विकल्प ढूंढकर उसे आत्मनिर्भर बनाना था और रोजगार के अवसरों में वृद्धि करनी थी, क्योंकि जैसे ही हम कृषि क्षेत्र या औद्योगिक क्षेत्रों पर कार्य लगा रहे हैं, यानी लोगों के लिए रोजगार का सृजन कर रहे हैं और आर्थिक एवं सामाजिक असमानता में कमी लानी थी। चौथी जो पंचवर्षीय योजना थी वो उसमें थी कि स्थिरता के साथ विकास करना था। बच्चों, पिछली कक्षा में मैंने आप सभी को भी बताया था कि हमारे देश की जो दीर्घकालीन लक्ष्य थी उसमें क्या था, आत्मनिर्भरता था, रोजगार का सृजन था, स्थिरता लानी थी। तो ये इसी का एक इसी के एक बिंदु है कि हमें विकास तो करना है, परंतु कैसा करना है, स्थिरता के साथ करना है। हमें फिर से पिछड़ना नहीं है, हमें एक ये भी नहीं करना है कि कोई एक वर्ग काफ़ी ऊंचा चला जाए और कुछ वर्ग बिल्कुल नीचे चला जाए। तो इसी को स्थिरता का विकास किया कहा गया कि हमें जो विकास करना है सभी वर्गों को लेकर चलना है और हमें क्या करनी है, आत्मनिर्भरता की प्राप्ति। हमें अपने खाद्यान्न में, हमें अपने रोजगार में, हमें किसी विदेशी सहायता की आवश्यकता ना पड़े। इसलिए हमने हमारा जो उद्देश्य था, अल्पकालीन उद्देश्य जो था पंचवर्षीय योजनाओं का, वो क्या था, आत्मनिर्भरता की प्राप्ति। पांचवी पंचवर्षीय योजना बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है क्योंकि यहाँ गरीबी उन्मूलन पे काम किया गया। हमारा हमारी जो जनता थी वो काफ़ी गरीब गरीबी को झेल रही थी, तो इस गरीबी को हटाने के लिए गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। तो ये गरीबी उन्मूलन का काम किया गया और आत्मनिर्भरता को प्राप्त करना था। तो गरीबी उन्मूलन हटाना और आत्मनिर्भरता को प्राप्त करना, दोनों में क्या संबंध है? तो जैसे ही हम आत्मनिर्भरता की बातें कर रहे हैं, यानी कि हम अपने आप में क्या होंगे, निर्भर होंगे, यानी हमारा जो भी कार्य होगा हम अपने आधार पे करेंगे और अपने लिए करेंगे। तो इसको करने पे क्या होगा, हमारा आर्थिक विकास होगा। और जैसे ही आर्थिक विकास की बातें कर रहे हैं, यानी लोगों के आय में सृजन होगी, तो ये क्या कार्य करेगा, गरीबी उन्मूलन का कार्य करेगा। आगे हम लोग देखते हैं कि हमारी छठी पंचवर्षीय योजना की क्या उद्देश्य थे। हमारी छठी पंचवर्षीय योजना जो 1980 से 85 चली, उसमें क्या था, आधारिक संरचना यानी आधारभूत इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम करना था। हमें जो विकास करना था वो किस पर करना था, इंफ्रास्ट्रक्चर पे। और इंफ्रास्ट्रक्चर क्या था, यातायात, ऊर्जा, संचार, इन सभी का विकास करना था। यानी यातायात के साधनों को देश के हर कोने को सड़क से, रेलवे से ये जोड़ना था ताकि कोई भी क्षेत्र पिछड़ा ना रह जाए। ऊर्जा के साधन सभी जगह बिजली पहुंचानी थी। संचार, आज हम इतने आराम से संचार क्या कर रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस आप देख रहे हैं, घर बैठे वीडियो कॉल कर रहे हैं, आप कुछ भी काम कर ले रहे हैं, तो ये किसके माध्यम से कर रहे हैं? उन्हीं पंचवर्षीय योजनाओं के धीरे धीरे लक्ष्यों पे कार्य जो किया गया उसी का परिणाम है। तो ये सारी चीज़ें छठी पंचवर्षीय योजना में आई। यहाँ भी हम गरीबी उन्मूलन की ओर आए और आय असमानताओं में कमी लाना था। अगली थी सातवीं पंचवर्षीय योजना, सामाजिक एवं आर्थिक असमानताओं को कम करना। यानी फिर से वही बातें, क्यों? क्योंकि हम जो पिछला लक्ष्य रख रहे थे, जो उद्देश्य रख रहे थे, जो पूरा नहीं हो पा रहा था, उसकी प्राथमिकता के साथ हमारी आगे की कार्य की जा रही थी। उसी में था सामाजिक और आर्थिक, यानी समाज के कुछ वर्ग पिछड़े थे, कुछ वर्ग काफी ऊंचे हो गए थे, तो इनमें क्या लानी थी, समानता लानी थी। और यह समानता आर्थिक पे भी था, क्योंकि पिछड़ा वर्ग को ऊपर उठना, जो ऊपर है वो तो बहुत आसानी से ऊपर जा रहे थे, लेकिन जो पिछड़े वर्ग को, क्योंकि उन्हें समाज में भी दबाया जा रहा था, तो ऐसे ऐसे बहुत सारे कार्य किए गए सरकार के द्वारा कि उन्हें समाज के साथ साथ आर्थिक समानता में थोड़ी सी राहत मिले और वो आगे बढ़े।
उत्पादकता एवं रोजगार में वृद्धि, ये बार बार हमारा उद्देश्य आ रहा था। क्यों? क्योंकि हमारे देश की जो जनता है वो बेरोजगारी को झेल रही थी। तो बेरोजगारी को हटाने के लिए हम क्या कर रहे थे? रोजगार में वृद्धि कर रहे थे। आठवीं पंचवर्षीय योजना थी, ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण, क्योंकि हमने प्राथमिक शिक्षा को सर्वव्यापक बनाया। हमारे देश में शिक्षा की कमी थी और इस शिक्षा की कमी को दूर करने के लिए प्राथमिक शिक्षा को प्राथमिकता दी गई। प्राथमिक शिक्षा, प्रारंभिक शिक्षा, यानी कि एक मिनिमम क्वालिफिकेशन होनी चाहिए जनता को। इसके लिए बहुत सारे कार्य किए गए। बच्चों को फ्री एजुकेशन देने के लिए कार्य किए गए। इन सभी की डिटेलिंग जब हम एक एक करके पंचवर्षीय योजना को पढ़ेंगे तो जानना है। अब इसमें क्या किया गया? रोजगार में सृजन किया गया, जन सहयोग के साथ जनसंख्या पर नियंत्रण किया गया। क्यों? क्योंकि हमारे देश की जनसंख्या काफी तीव्र गति से बढ़ रही थी और ये तीव्र गति से जनसंख्या का बढ़ना हमारे देश के विकास में एक बाधा ला रहा था। तो इन्हीं विकास की बाधाओं को दूर करने के लिए जनसंख्या नियंत्रण पर कार्य किया गया और पुनः हम कृषि की आत्मनिर्भरता और निर्यातक परक कार्य करने लगे। यानी कि हम कृषि पर आत्मनिर्भर तो हो, हो रहे हैं, हमारा उद्देश्य ये है कि हमें कृषि पर आत्मनिर्भर होना है, साथ ही साथ हम जो कृषि से जो सामान बना रहे हैं उसे निर्यात के लिए बनाएं, ये हमारा एक उद्देश्य था। नौवीं पंचवर्षीय योजना थी कि न्यायपूर्ण वितरण व समानता के साथ विकास, रोजगार में वृद्धि, जीवन की गुणवत्ता में सुधार। ये एक महत्वपूर्ण बिंदु थी। जीवन की गुणवत्ता यानी जो हमारे जीवन की जो शैली है रहने की, यानी हम कैसे शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, हमारा लाइफ स्टाइल क्या है, हमारे आय के क्या साधन है, इन सभी चीज़ों के गुणवत्ता में क्या करना था, सुधार लाना था। प्रति व्यक्ति आय क्या है, शिक्षा का स्तर क्या है, साक्षर कितने प्रतिशत लोग हैं, ये सारी चीज़ क्या थी, जीवन की गुणवत्ता में सुधार थे। और बहुआयामी बहुआयामी आत्मनिर्भरता पर बल दिया गया। दसवीं पंचवर्षीय योजना जो 2007 2002 से 2007 तक चली, मानव विकास, प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि, कीमत स्थिरता के साथ समृद्धि और असमानताओं में कमी लानी थी। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना संहित विकास रणनीति को करना था। जो विकास की रणनीति थी हमारी क्या थी कि हमें संहित की ओर चलना था।
आगे की ओर बढ़ना था और निर्भर निर्धनता के अनुपात में कमी लानी थी। जो हमारे जो निर्धनता के अनुपात जो बढ़ रहे थे उसे क्या करना था, कम करना था और उच्च गुणवत्ता युक्त रोजगार सृजित करना था। साक्षरता में वृद्धि करनी थी, जिसके कारण शिक्षा के में बहुत सारे कार्य किए जा रहे थे। आधारिक संरचना एवं पर्यावरण संरक्षण पे जोर दिया गया। अब ये पर्यावरण संरक्षण पे क्यों जोर दिया गया? क्योंकि हम आधुनिकता की दौड़ पे तो दौड़ रहे थे, बिल्कुल भाग रहे थे, और इस दौरान हम अपने पर्यावरण को पूरी तरह से नष्ट करने में लगे हुए थे। इसलिए इस पे विशेष ध्यान दिया गया कि हम आधुनिकीकरण की ओर तो चलेंगे, परंतु हम अपने पर्यावरण को संरक्षित रख के करेंगे। और जो बारहवीं पंचवर्षीय योजना थी वो गैर कृषि क्षेत्र में नए रोजगार सृजन करना था, यानी जो कृषि क्षेत्र कृषि ना होकर उद्योग का क्षेत्र और सेवा का जो क्षेत्र है वहाँ पे रोजगार का सृजन करना था और निर्भरता के अनुपात में कमी लानी थी, उच्च विकास दर को प्राप्त करके स्थिरता को बनाए रखना था। यानी हम जो पिछड़ रहे थे वो पिछड़ना नहीं था, हमें उच्च विकास दर की ओर जाना था और एक स्टेबिलिटी लानी थी। तो बच्चों, ये हमारा जो था वो अल्पकालीन उद्देश्य थे, अलग अलग पंचवर्षीय योजनाओं के अल्पकालीन उद्देश्य थे। तो बच्चों, आप लोगों ने देखा कि हमारे देश में जो पंचवर्षीय योजनाएं चल रही थी उनके अल्पकालीन उद्देश्य क्या थे। हर पंचवर्षीय योजनाओं के उद्देश्य अलग अलग थे। क्यों? क्योंकि देश की जो जरूरत थी उस समय उसके अनुसार उद्देश्यों को बनाया गया और लक्ष्य की प्राप्ति की गई। अब जो आगे बढ़ने जा रहे हैं हम, वो जानना है हमें कि हमारा देश 1950 से 1990 तक जो कार्य किया हमारे देश ने, पंचवर्षीय योजनाओं जो कार्य किया, वो कितना और किस क्षेत्र पर कार्य कर सका, इसकी चर्चा हम आगे करेंगे। 1991 तक की योजना के तहत अपनाई गई आर्थिक नीतियां और उनकी क्या विशेषताएं रहीं, इन्हीं की चर्चा अब हम करने जा रहे हैं। हमारे जो पहले बिंदु है वो सार्वजनिक क्षेत्र पर भारी निर्भरता। जैसा कि बच्चों आप लोगों को बताया गया है कि हमारा देश मिश्रित अर्थव्यवस्था था, जहां पे सार्वजनिक और निजी क्षेत्र दोनों मिलकर कार्य कर रहे थे। तो ये जानना अति आवश्यक है कि हमारे देश की जो सार्वजनिक क्षेत्र पर जो निर्भरता थी वो बहुत अधिक थी। इसके अंतर्गत 1991 तक जो औद्योगिक नीतियां अपनाई गई, उद्योग को बढ़ाने के लिए जो नीतियां अपनाई गई, उन्हीं नीतियों में हमने जाना है कि सार्वजनिक क्षेत्र पर लगभग सत्रह उद्योग कार्य कर रहे थे और बारह उद्योग ऐसे थे जो प्राइवेट सेक्टर पे काम कर रहे थे। यानी कि यहाँ जो प्राथमिकता दी गई थी वो किस क्षेत्र को दी गई थी? सार्वजनिक क्षेत्र को, और हमारी जो निर्भरता थी वो उसी के अंतर्गत थी।
अगला था निजी क्षेत्र का विनियमित विकास। एक्चुअली क्या था कि हमारा देश विदेशी नीतियों से बिल्कुल घबराया हुआ था, क्योंकि हमने दो साल दो सौ सालों की गुलामी झेल झेला था हम लोगों ने। तो 200 सालों की जो गुलामी झेला था, इस कारण हम क्या चाह रहे थे कोई विदेशी कंपनियां यहाँ नहीं आए या कोई निजी क्षेत्र कार्य करे तो वो शोषण का कार्य ना करे। इसी के कारण 1948 में एक लाइसेंस प्रणाली लाई गई थी, जिसमें किसी भी नए उद्योग को अपना उद्योग स्थापित करने के लिए लाइसेंस लेना पड़ता था। यानी कोई नया उद्योग बनाना चाह रहा है तो उन्हें पहले एक लाइसेंस लेनी पड़ती थी, जिसके आधार पे ही वो अपने उद्योग को स्थापित कर सकता था। इसी तरह 1969 में MRTP act आई, जिसमें क्या किया गया, इसके अंतर्गत किया गया कि कोई भी ये जो क्षेत्र है निजी क्षेत्र का एकाधिकार ना हो जाए। तो निजी क्षेत्रों को विनियमित विकास पे ध्यान दिया गया और उन्हें इतने सारे नियमों का पालन करना था, जिसके उन्हीं नियमों के पालन के बाद ही वो अपना निजी क्षेत्र को स्थापित कर सकते थे। तो ये एक आर्थिक नीति अपनाई गई थी। अगली थी लघु उद्योगों का संरक्षण और बड़े पैमाने के उद्योगों का विनियमन। यानी हमारे देश में लघु उद्योग को संरक्षित किया गया। क्यों? क्योंकि हमारे देश में लघु उद्योगों को बहुत सारे अवसर प्रदान किए गए और ये बहुत अच्छे से विकास कर सकता था। तो इसलिए विकास करने के लिए लघु उद्योगों को संरक्षण दिया गया। लघु उद्योगों के संरक्षण के लिए बहुत सारे handloom boards and silk board ये सब की स्थापना की गई, ताकि छोटे-छोटे क्षेत्रों पे लोग अपने लघु उद्योग की स्थापना करें और आय का सृजन करें और देश के जीडीपी में अपनी भागीदारी बढ़ाएं। अगला था सामरिक महत्व में भारी उद्योगों का विकास करना। यानी कि हम भारी उद्योगों की ओर भी ध्यान दिए। जैसे कि क्या था, हमें electricity generation, engineering goods, iron and steel industry, इन सभी पे बहुत भारी उद्योगों पे कार्य किया गया। क्योंकि जब तक हमारे देश में उद्योगों का निर्माण नहीं होता तो लोगों के रोजगार या विकास की बातें हम लोग नहीं सोच सकते थे, हम अपने देश के जीडीपी ग्रोथ की बातें सोच ही नहीं सकते थे। इसीलिए ये आर्थिक नीतियाँ अपनाई गई ताकि हम हमारे देश में भारी उद्योगों का विकास हो सके।
बचत और निवेश पर ध्यान दिया गया। किसी भी देश के विकास की जब हम बातें करते हैं तो आप सभी और हमारे दिमाग में एक सामान्य विचार आता है कि यदि हम बहुत ज़्यादा बचत कर रहे हैं तो हम बहुत ज़्यादा विकास कर रहे हैं, लेकिन ये एक गलत धारणा है। ये हम अपने एक परिवार से भी ले सकते हैं कि एक एक माइंडसेट होता है कि हम अपने जो इनकम है उसमें क्या कर रहे हैं, सेविंग कर रहे हैं, सेविंग को बढ़ाए जा रहे हैं, तो सोचते हैं क्या हमारे फ्यूचर के लिए बहुत अच्छा है, परंतु ऐसा नहीं होता है। ये यदि हम इकोनॉमिकली बातें कर रहे हैं तो हम किसी भी क्षेत्र पे यदि निवेश कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो वह क्या होगा, वो हमारे विकास की ओर जाएगा। तो बचत पे भी ध्यान दिया गया नीतियों के द्वारा, परंतु सबसे ज़्यादा ध्यान दिया गया कि हम क्या करें, निवेश ज़्यादा करें, जिससे हमारा क्या होगा, ग्रोथ होगा। अगला है विदेशी प्रतिस्पर्धा से सुरक्षा। उन्नीस सौ इक्यानवे तक की आर्थिक नीतियों पर यह विशेष ध्यान दिया गया कि जो हमारी विदेशों में जो प्रतिस्पर्धा होगी, विदेशी प्रतिस्पर्धा होगी, क्योंकि हमारा जो सामान है वो बन के निर्यात के लिए बाहर जाएगा या हम किसी सामान को बाहर से ला रहे हैं, तो हमें विदेशी प्रतिस्पर्धा का सामना नहीं करना पड़े, इसके लिए विशेष सुरक्षा दी गई। विदेशी प्रतिस्पर्धा से बचने के लिए किया गया कि जो वस्तु आयात होके आएगी उसका एक ऊंचे दरों पर कर लगाया गया, जिससे क्या हो गया कि जो वस्तु आयात होके आ रही है तो उसका दाम काफ़ी ऊंचा होगा, तो मार्केट में उसकी डिमांड बहुत नहीं होगी। इससे क्या होगा, जो हमारा डोमेस्टिक इंडस्ट्री है, जो हमारे घरेलू उद्योग थे, वो विकसित कर सकते थे। यदि ये सामान थोड़ा सा भी महंगा होगा और बाहर का जो सामान आ रहा है वो यदि और ऊंचे दामों पे होगा तो बिल्कुल हम अपने देश का ही सामान खरीदेंगे। इसलिए विदेशी प्रतिस्पर्धा से सुरक्षा दी गई और हम इंपोर्ट पे ज़्यादा टैक्स लगाने लगे। विदेशी पूंजी पर प्रतिबंध। हमारे देश में उन्नीस सौ इक्यानवे तक की आर्थिक नीति अपनाई गई कि विदेशों की पूंजी पे हम निर्भरता ना ही रखें, क्योंकि जब विदेश यहाँ विदेशी यहाँ पूंजी लगाएंगे तो वो अपने लाभ के बारे में सोचेंगे, हमारे देश के लाभ के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचेंगे। इसीलिए ये कार्य किया गया कि विदेशी पूंजियों को रिस्ट्रिक्शन लगाया गया और ये जो रिस्ट्रिक्शन लगाए गए वो फेरा के अंतर्गत लगाए गए। आप लोगों को ये जानना अति आवश्यक है, ये फेरा है क्या? फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट, जिसके अंतर्गत क्या होता है कि कोई भी विदेशी डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते हैं और जो लोन होगी वो सारे जो भी चीज़ें होंगी वो किसके अंतर्गत काम करेंगी, एफडीआई के अंतर्गत काम करेंगी। इसीलिए विदेशी पूंजियों पर प्रतिबंध लगाया गया ताकि हम अपना अपने देश के अंदर ही आर्थिक विकास कर सकें। हमारी जो अगली बिंदु है वो केंद्रीकृत योजना है। उन्नीस सौ इक्यानवे तक की जो योजनाओं में आर्थिक नीति अपनाई गई उसके अंतर्गत केंद्रीकृत योजना पर ध्यान दिया गया। इसका अर्थ ये है कि जो स्टेट लेवल से लेकर एक क्रमबद्ध तरीके से हमें केंद्र की ओर बढ़ना था। ये जो योजनाएं बनाई गई वो सिर्फ स्टेट लेवल पर नहीं रखी गई, वो स्टेट लेवल को क्रमबद्ध कर कर श्रेणीबद्ध लेकर योजनाओं को सेंट्रलाइज किया गया। तो इस प्रकार 1991 तक जो आर्थिक नीतियां अपनाई गई, इसके अंतर्गत हमने ये देखा कि कौन-कौन सी विशेषताएं थी। तो सार्वजनिक क्षेत्र पर भारी निर्भरता हुई, यानी हम सबसे ज़्यादा डिपेंडेंसी हमारी कहाँ हुई, तो सार्वजनिक क्षेत्र पर हुई, और निजी क्षेत्रों को थोड़ा रोका गया, लघु उद्योगों को अधिक से अधिक प्रोत्साहन दिया गया और देश में भारी उद्योगों का निर्माण किया गया। बचत और निवेश पर ध्यान दिया गया, ज़्यादा ध्यान हम लोगों ने निवेश पर दिया। विदेशी प्रतिस्पर्धा से अपने देश की छोटे-छोटे उद्योगों को बचाया गया। क्यों? यदि हमारा ये देश उद्योग को नहीं बचा पाता तो हम फिर से खड़े नहीं हो पाते, हमारा जो विकास वो नहीं हो पाता और फिर से जो छोटी-छोटी जो उद्योग पनप रहे थे वो दब जाते। तो इन्हीं सभी को बचाने के लिए ऐसी पॉलिसीज अपनाई गई ताकि हमारे देश की जो, जो छोटे-छोटे उद्योग बढ़ रहे थे वो और अच्छे से ग्रो कर सके और विदेशी पूंजियों को भी प्रतिबंध लगाया गया और केंद्रीकृत योजनाएं बनाई गई। तो इन सभी सात बातों से हमें स्पष्ट होता है कि 1950 से 1990 तक एक अच्छी आर्थिक नीति को अपनाया गया। और इसके अंतर्गत आगे के अध्याय में बच्चे आप लोग जानेंगे कि हमारे देश में कितनी औद्योगिक नीतियां अपनाई गई और वो हमारे देश के विकास के लिए कितने अच्छे से कार्य किया। तो ये जो पार्ट है कि हमने कौन-कौन सी औद्योगिक नीति अपनाई, ये आगे के अध्याय की बातें हैं। और यहाँ हमने जाना कि 1991 तक उन नीतियों का प्रभाव कहाँ-कहाँ पर पड़ा। तो इस प्रकार बच्चों आप लोगों ने देखा कि हमारे देश में जो पंचवर्षीय योजनाएं आई वो किस तरह से कार्य की। अल्पकालीन लक्ष्य को लेकर चली, क्यों? क्योंकि अल्पकालीन लक्ष्य ही हमारे दीर्घकालीन लक्ष्य को पूरा कर सकते थे। तो इसको पूरा करने के लिए जो मुख्य बातें थी कि हमें क्या करना था, हम एक पिछड़ी अर्थव्यवस्था को जी रहे थे, उसे आगे बढ़ाना था और पिछड़ी अर्थव्यवस्था से आगे बढ़ने के लिए हमें आत्मनिर्भर होना था, क्योंकि यदि हम दूसरे देशों पर निर्भर रहते तो फिर वो हमारे पे अधिकार कर लेते। इसलिए बहुत सारी नीतियां अपनाई गई जिससे कोई दूसरा देश हमारे पे हावी ना हो। हम अपने स्वास्थ्य पे, अपने शिक्षा पे, अपने इंफ्रास्ट्रक्चर पे इतने अच्छे से आकर खड़े हुए कि जो 1947 का भारत था वो बिल्कुल बदल गया, वो बिल्कुल अलग हो गया। हाँ, समस्याएं बहुत सारी थी, हमारे देश में समस्याएं भरी पड़ी थी, आज भी हम समस्याओं को झेल रहे हैं, उसे जूझ रहे हैं, परंतु जो परिस्थितियों का सामना हमने स्वतंत्रता की पूर्व संध्या पर किया वो नहीं कर रहे हैं। एक अच्छी रणनीति के साथ कार्य किया गया पंचवर्षीय योजनाओं में, वो अपना एक लक्ष्य निर्धारित किए, एक उद्देश्य के साथ कार्य किए और आगे की कक्षाओं में हम देखेंगे कि वो हम कितना लक्ष्य को प्राप्त कर पाए।
हमने यदि कृषि पे काम किया तो वो कितना कर पाए, उद्योग पे किया तो कितना कर पाए, गरीबी के लिए क्या किया। तो इन्हीं सब चीज़ों को हम आगे जब पढ़ेंगे तो जानेंगे कि हमारे देश की सरकार ने पंचवर्षीय के पंचवर्षीय योजनाओं के उद्देश्यों को पूरा करने के लिए कौन-कौन सी योजनाएं चलाई। जैसे हमने कहा कि गरीबी हटाओ का नारा दिया, तो गरीबी हटाओ का नारा दिया तो उसके लिए क्या कार्य किया, बहुत सारे कार्य किए गए। उसके बाद ना आ, आया कि हमें प्रारंभिक शिक्षा को करना था, क्योंकि हमारे देश की जनता क्या थी, साक्षरता दर में काफ़ी पीछे थी, उन्हें आगे करना था। और गरीबी और साक्षरता यानी शिक्षा को आगे बढ़ाने के लिए हमें क्या करना था, अपनी गरीब जनता को अट्रैक्ट करना था, उन्हें बताना था कि आपके लिए शिक्षा कितना महत्व रखता है, क्योंकि आप शिक्षित होंगे तो कोई आपका शोषण नहीं कर सकता, आप अपने लिए बहुत कुछ कर सकते हैं। तो किसी भी देश के विकास की बातें जब सोचते हैं तो उसकी जो बुनियाद होती है वो होती है उसकी जनता। यदि जनता ही, यानी कि हमारी जनता क्या है, हमारी रीढ़ की हड्डी, हमारे देश की रीढ़ की हड्डी, यदि वो मजबूत होकर खड़े नहीं होगी तो देश कमजोर पड़ेगा। और इसमें सबसे अधिक महत्व इसलिए दिया गया कि शिक्षा, स्वास्थ्य, ये सब क्या हो, ये बुनियादी जो ढांचाएं हैं ये काफ़ी अच्छे तरह से खड़े रहें और देश के विकास की बातें हो सकें। तो इस प्रकार जब हम लोग आगे के अध्याय में पढ़ेंगे तो आगे पढ़ेंगे कि हमारी जो आर्थिक नीतियां थी वो कैसे कार्य की और इसका हमारे कृषि क्षेत्र पर क्या प्रभाव पड़ा, औद्योगिक क्षेत्र पर क्या प्रभाव पड़ा, इन सभी चीज़ों की चर्चाएं हम अगली कक्षाओं में करेंगे। इसी के साथ आज हम लोग अपने कक्षा को समाप्त करते हैं। धन्यवाद।